चार राशिया होती है सबसे ताकत्वर, चार राशियों के कदमों में जुखती है सारी दुनिया, चार राशियों वाले दुनिया में होते हैं सबसे शक्तिशाली, चार राशियों वाले को कदमों में होते हैं सारी संपत्ति, धन संपत्ति, सब कुछ मिलता है चार राशियों क चार राशी वाले होते हैं भागिशालित मित्रो साधर जैसी क्रिश्णो हमारे यूट्वेटीम चैनल अंकरी दे रहे हैं कि हमारे जोतिस शास्त्र में बारह राशी होती है और बारह राशियों मेंसे चार राशी के व्यक्ति ऐसे होते हैं greatly agora और बहुत शक्तिसाली होते हैं, इनसे पंगा लेना कोई सरल काम नहीं है, ये आत्म इश्वासी होते हैं और धान संपत्ति सब कुछ इनके कदमों में गिरती है, तो मित्रो आज हम आपको वही बताने जा रहे हैं कि चार राशी कौन-कौन सी है, क्या आपकी भी राशी इसमे सामिल है, तो मित्रो सबसे पहले तो मित्रो आज हम बात कर रहे हैं कि चार राशियां होती है, सबसे ताकतवार, सबसे सक्तिसाली, सारी दुनिया इनके आगे जुकती है, क्या आपकी राशी भी इनमें से एक है, तो मित्रो हम आपको बता दें कि पूरी बारा राशियां हो होती है जो सबसे सकती साली और ताकतवर मानी जाती है तो पहली रासी होती है मेस रासी मेस रासी का स्वामी मंगल होता है और मेस रासी सबसे सकती साली राशियों में एक मानी जाती है मेस रासी वाले सभी लोग पूरी उर्जा से भरे होते हैं ऐसे लोगों के स्वभाव में रुखना नहीं होता है, बिलकुल निरंतर सतक चलना और चलना केवल कर्म पर ये लोग विश्वास रखते हैं और मेहनत से ही इनको सफलता मिलती है, इसके साथ ही इस रासी के लोग कभी किसी दूसरे पर आश्रित नहीं रहते हैं, जो कुछ करते हैं अपने दम पे करते हैं, अपनी मेहनत पे करते हैं और ये लोग अच्छी उंचाईयों को भी पा लेते हैं। कुछ समय के लिए इनको हो सकता है, संघर्ष रहता है जीवन में, लेकिन बाद में ये पूरी दुनिया को अपनी मुठी में कर लेते हैं, अगर इनके साथ कोई धोका करता है, तो इन से बड़ा सत्रू भी उनका कोई नहीं होता है। इसलिए मेश रासी वालों से साउधन रेना, क्योंकि मेश रासी भी सबसे ताकतवर रासी में से एक रासी मानी जाती है। दूसरी रासी हम आपको बताते हैं, यह है व्रश्चिक रासी सबसे ताकतवर है, जब यह किसी की हो जाती है, तो पूरी तरह उसके प्रति समरपन का भाव रखती है। और यदि इनके साथ कोई दुश्मनी करता है, तो दुश्मनी भी उसी हद तक यह निभाते हैं। क्योंकि व्रश्चिक रासी का स्वामी मंगल ग्रह होता है और व्रश्चिक रासी वाले सबसे ताकत्वर व्यक्ति माने जाते हैं व्रश्चिक रासी वाले इमानदार व्यक्ति होते हैं लेकिन कईयों के अंदर दोही सुभाव भी होता है ऐसे लोग लड़ाकू भी होते हैं ऐसे लोग इमानदारी के साथ अच्छे से पैस आते हैं लेकिन यदि इनको कोई कष्ट पहुँचाता है हर्ट करता है तो ये भावनात्मक रूप से अत्याधिक आक्रामक हो जाते हैं और ताकतवर राशियों में दूसरे नंबर पर आती है व्रश्चिक राशी अब हम बता दें कि तीसरे नंबर पर ताकतवर राशी आती है मकर राशी मकर राशी ताकतवर राशीयों में तीसरे नंबर पर आती है इन राशी वाले भी लोग बहुत सक्तिसाली और ताकतवर होते हैं खुद पर नियंतरन रखना इनको अच्छे से आता है मकर राशी वाले दूसरी राशी वालों के साथ सोच समझ कर ही व्यभार करते हैं जैसे के साथ तैसा व्यभार करना इनकी प्रवक्ति होती है और ये जो है अपने को सभी के अनुरूप ढाल लेते हैं ये शक्ति साली होते हुए भी अपनी शक्ति का कभी प्रदर्सन नहीं करते हैं किसी को ये नहीं दिखाते हैं कि मेरे अंदर इत्ती शक्ति है ये जो भी काम करते हैं वो पूरी निष्ठा और मेहनत के साथ करते हैं और इस मेहनत का परिणाम इनको भले ही देर से मिले लेकिन बहुत अच्छा परिणाम मिलता है कई बार ये लोग परिशान भी हो जाते हैं लेकिन फिर भी इनके साथ इनकी शक्ती रहती है और इनके स्वामी शनी ग्रह होते हैं तो शनी का इस्थाइत भी इनको फल देने लगता है तो मकर राशी वाले अपने लक्षों को प्राप्त करके ही रहते हैं और निरंतर लक्षों को साधने में लगे ही रहते हैं अब हम बात करते हैं चोथी सबसे सक्ति साली राशी होती है कुम्ब राशी, कुम्ब राशी वाले लोग अपनी भावनाओं पर पूरी तरह से काबू रखते हैं, ये कभी भावनाओं में भाकर किसी भी तरह का फेसला नहीं लेते हैं, हलाकि कई बार जरुत पढ़ने पर ये लोग अपनी सम्वे इतनाओं को दर किनार कर देते हैं और आगे बढ़ जाते हैं कुम्बराशी वाले लोग हमेशा आत्मिश्वास से भरे रहते हैं और ये जो है हमेशा इस उहापोह में लगे रहते हैं कि दूसरों से मैं अच्छा हूँ और अपने आपको अच्छा करने में ये सदेव जो है मे इस्रम करते हैं और आगे बढ़ते हैं और इनका एक उद्देश शिरिता है कि मेहनत करके आगे बढ़ना और स्वयम के बलबूते पर जीवन में जो है आगे बढ़ना तरक्की करना नाम कमाना और कैसे भी हो नाम कमाना और बस नाम कमाना अपनी प्रसिद्धी के लिए ये कुम्बराशी वाले बहुत सक्तिसाली होते हैं और कुम्बराशी वालों की एक विसेस्था और होती है कि इनके साथ कोई भी चलकपट यदि करता है तो वो उसका बदला भी उसी तरह लेते हैं कुम्बराशी वालो यदि आप किसी के साथ जो है अच्छा करोगे तो आपको भी उसका परिणाम अच्छा मिलेगा क्योंकि कुम्बराशी का जो प्रतीक होता है वो होता है घड़ा और कुम्बराशी वाले का जो स्वामी होता है शनी होता है तो कुम्ब राशी वाले उनके साथ पूरु जन्म से घड़ा लेकर के आते हैं वो घड़ा होता है धन का घड़ा भी हो सकता है संपत्ती का घड़ा हो सकता है और अनेको वस्तुओं का वो घड़ा भर करके हो सकता है तो कुम्ब राशी वालो आप भी बहुत सक्तिसाली होते ह आप हमेशा निडर रहते हैं किसी से डरते नहीं है लेकिन आप दूसरों का सम्मान करना बहुत अच्छी तरह से जानते हैं आपके अंदर एक अदभुत प्रतिभा भी शिपिरेती हैं आप शक्तिसाली हैं आप निडर रहते हैं और आप सदेव लक्षों की ओर बढ़ने वाल ये तरह सेवसले हैं ऩुछों की चुछने दनी सब्सेथ सेव 1980.